हे गाइस, मैं हूं निधि और स्वागत है आपका my life my experience में। दोस्तों आज मैं लेकर आई हूं दो प्रोडक्ट्स का रिव्यू जो कि है good vibes के, जो कि मैंने लिए थे purple.com से। आप लोगों ने मेरे पर्पल हॉल में देखा ही है। तो एक है ये चारकोल पाउडर और दूसरा है ये डेड सी मड पाउडर। तो इन दोनों को मैंने यूज़ कर लिया है, तो अब मैं इसका रिव्यू आप लोगों के साथ में शेयर कर लेती हूँ कि ये कैसा लगा मुझे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ये डेड सी मड पाउडर की। ये इस तरीके की पैकेजिंग में आता है, छोटा सा काफ़ी बॉक्स है और ये मुझे काइंड ऑफ मुल्तानी मिट्टी जैसा लगा। बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर है ये, दिखा देती हूँ आपको। ये आप देख सकते हैं, ये इस तरीके से छोटे से टब में आता है। बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर है और आप ध्यान रखिए जब आप इसे फर्स्ट टाइम ओपन कर रहे होंगे तो क्योंकि ये बहुत बारीक है तो टेढ़ा मेढ़ा होने की वजह से साइड्स में चिपक जाता है और जब आप खोलेंगे तो थोड़ा गिर जाएगा। मतलब मेरा साथ ऐसा हुआ इसलिए मैं बता रही हूँ। तो ये इस तरीके की पैकेजिंग में आता है, ठीक ठाक पैकेजिंग है, बहुत ज़्यादा कोई स्ट्रॉन्ग पैकिंग नहीं है लेकिन ठीक है, चलेगा। इसकी प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो ये है 115 का, लेकिन purple.com में आपको कुछ ना कुछ ऑफर चलता रहता है, तो ये करीब 80-90 रुपये का I think आपको एनीवेज पड़ने ही वाला है। इसको यूज़ करने का मेथड, आप इसे फेस पे भी यूज़ कर सकते हैं और आप इसे अपने हेयर्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने अभी इसे अपने फेस पे यूज़ किया था और यूज़ करने के लिए बहुत बारीक पाउडर है तो आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़ा सा पाउडर आपको करीब हाफ टी स्पून आप लेंगे और इतने में आपका फेस का आराम से ये पूरे फेस को कवर कर ले, फेस और नेक को कवर कर लेता है। तो हाफ टी स्पून में एक बार में आपका पूरा एप्लीकेशन हो जाएगा। और अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप दही के साथ इसका पेस्ट बना सकते हैं और अगर आपकी नॉर्मली ऑयली स्किन है तो आप सिंपल रोज़ वाटर या पानी के साथ भी इसका पेस्ट बना के यूज़ कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि गर्मियाँ चल रही हैं तो I think dry skin वालों के लिए भी नॉर्मल वाटर में अगर आप बनाएंगे तो काफ़ी मतलब काम करेगा। तो मैंने नॉर्मल वाटर में ही इसे बनाया था, नॉर्मल मीन्स रोज़ वाटर के अंदर बनाया था। इसको लगाने के बाद मुझे अपने फेस में एक थोड़ा सा फ्रेशनेस फील हो रही थी, थोड़ा सा मेरा जो फेस था वो क्लीन मुझे फील हुआ। फर्स्ट एप्लीकेशन जब मैंने किया था तो मैंने इतना ध्यान नहीं दिया, इतना I think notice नहीं कर पाई मैं। लेकिन जब मैंने इसे सेकेंड एप्लीकेशन जब मैंने किया था दूसरे दिन, तब मैंने ध्यान दिया कि नहीं, मेरा फेस जो है वो थोड़ा सा क्लीन लग रहा है, थोड़ा सा कुछ फ़र्क पड़ा है इसका। तो इसलिए मुझे ये अच्छा लगा, काफ़ी अच्छा पाउडर लगा ये और बहुत ईजी है। आपको उसको लगा के 10 मिनट बस आप छोड़ दीजिए और उसके बाद आप इसे वॉश कर लीजिए। सेम हेयर के लिए भी आप अपने बालों के लिए भी इसका एक पैक बना सकते हैं। उसमें आप दही या फिर कोई ऑयल, पानी, इन सब का मिक्सचर बना के आप अपने बालों में लगा सकते हैं। तो ये हेयर पैक भी बन सकता है। तो 2 in 1 का काम करेगा। और ये इतना सा, जितना इसकी क्वांटिटी मैंने यूज़ की एक एप्लीकेशन के लिए, तो मुझे लगता है ये काफ़ी लंबा चलने वाला है। तो अगर आप 80-90 रुपीज़ का अगर आप एक पैक ले रहे हैं और आपका काफ़ी करीब, मतलब मेरे को लगता है कि आराम से 6 महीने ये चल जाएगा। तो इसलिए मुझे ये ठीक लगा। इसकी शेल्फ लाइफ भी I think 2 साल की पूरी शेल्फ लाइफ है, तो आराम से ये आपका जाएगा। खुशबू की अगर बात करूं तो इसमें बस मैंने बोला कि इसको लगाने के बाद एग्जैक्टली आपको मुल्तानी मिट्टी वाली फीलिंग आने वाली है। तो आप इसको बस वैसे ही आप इमेजिन कर लीजिए और अगर आपको लगे तो आप इसको परचेस कर सकते हैं। उसके बाद सेकेंड चीज़ आती है, ये है चारकोल पाउडर। ये भी good vibes का ही है और ये आपको एक्सक्लूसिवली पर्पल पे ही मिलेगा और कहीं ये मिलता नहीं है। तो इसकी प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो ये है 150 रुपीज़ का और अगेन पर्पल पे हमेशा ये डिस्काउंट पे ही मिलता है। तो आपको करीब 20-30 रुपये का डिस्काउंट तो एनीवेज मिलता ही रहता है। और अगर बहुत अच्छी सेल कुछ 50% ऐसे चलेगी तो ये आपको 75 रुपीज़ का भी पड़ सकता है। तो it depends, मतलब अगर 100 रुपये 100-110 रुपये में तो एनीवेज आपको मिल ही जाएगा ये। तो ये इसकी क्वांटिटी कुछ 35 ग्राम्स इसमें मेंशन है। मुझे इतना समझ में नहीं आता 35-50 ग्राम्स, मुझे बस देख के समझ में आता है। तो ये है इसका करीब, मतलब आधा से ज़्यादा ये बॉक्स भरा हुआ है, ये आप समझ लीजिए आधा ही भरा हुआ है, ये है, ये देखिए। तो इतना ही आता है, ये पूरा फुल होके नहीं आता है, ये इतना ही आता है। और अगेन इसको भी आपको यूज़ करने के लिए थोड़ा सा ही यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा आप ले लेंगे तो सब वेस्टेज होगा ये प्रोडक्ट। तो इसको भी आपको थोड़ा सा लेना है, करीब half teaspoon is more than enough for your face and neck. तो आप इसको भी अपने फेस पे भी लगा सकते हैं और अपने हेयर के लिए हेयर मास्क भी बना सकते हैं। और अगेन अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसको कर्ड के साथ बना सकते हैं और अदरवाइज आप इसे पानी या रोज वाटर के साथ भी बना के अपने फेस पे यूज कर सकते हैं। और अगर इसकी खुशबू की बात करें तो इसमें बहुत गंदी खुशबू आती है, स्मेल जो आती है इसकी बहुत ही यक है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। जब मैं इसे लगा रही थी तो मुझे एकदम ही बर्दाश्त नहीं हो रही थी इसकी स्मेल, बट क्या कर सकते हैं, अपने फेस पे लगाना है तो स्मेल तो बर्दाश्त करनी पड़ेगी <laughs> एनीवेज। लेकिन इसको लगाने के बाद आपका जो फेस है वो काफ़ी क्लीन हो जाता है, because charcoal जो है वो फेमस ही है क्योंकि वो आपकी जितनी भी फेस की डर्ट है वो उसको क्लीन कर देता है अच्छे से, अंदर से डीप क्लींजिंग का काम ये अच्छे से कर लेता है। और बहुत ही एक पतली सी आपको एक लेयर जैसी अपने फेस पे लगाना है, बहुत सारा कुछ इसको नहीं लगाना है। और इसको आपको बहुत ज़्यादा रब नहीं करना। लाइक ये वाला जो पाउडर अगर आप फेस पे लगाते हैं तो उतारते टाइम, मतलब जब ड्राई हो जाए, जब आप इसे क्लीन कर रहे हैं तो हल्का सा पहले वाटर स्प्रे करके और फिर मसाज करते हुए आप इसे क्लीन करें। लेकिन जब इसको क्लीन करेंगे तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इसमें ये जो पाउडर है ये ऐसे जब आप देखेंगे कुछ इस तरीके का ब्लैक ब्लैक है, लेकिन ऐसे जब आप छुएंगे तो एकदम आपको लगेगा कि ये फाइन पाउडर है। बट जब आप इसे पेस्ट अपने फेस पे लगा लेंगे और जब ड्राई करेंगे तो आपको लगेगा कि इसमें एक बहुत बहुत ज़्यादा माइन्यूट कण हैं, जो कि अगर आप बहुत ज़्यादा अपने फेस पे रगड़ेंगे। जब मैंने फर्स्ट एप्लीकेशन इसका किया था तो मुझे आइडिया नहीं था, मैंने इसे खूब अच्छे से रगड़ लिया फेस पर। जब फेस वॉश कर लिया तब फिर मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे स्किन पे कुछ रैशेज जैसे हो रहे हैं। रैशेज नहीं थे, लेकिन जब हम बहुत ज़्यादा कोई हार्श चीज़ अपने फेस पे रब करते हैं तो उसके बाद एक जलन सी होती है, वैसा कुछ मुझे फील हुआ। तो नेक्स्ट एप्लीकेशन जब मैंने इसका किया तो मैंने इसे रब नहीं किया, जस्ट हल्का सा फेस को गीला करके और हल्का सा बस वाइप ऑफ करती गई। और ध्यान रखिए कि जब आप इसे क्लीन कर रहे होंगे तो आपको अपना बेसिंग एरिया जो है उसको भी अच्छे से क्लीन कर लेना है, क्योंकि ये वाइट जो टाइल्स होंगे या फिर आपका बेसिंग होगा, जो भी जहाँ पे भी आप क्लीन करेंगे उस पर ये ब्लैक दाग जो है, स्पॉट है, वो देगा, क्योंकि ये ब्लैक है एकदम, आप देख सकते हैं कितना जेट ब्लैक है। तो क्लीन आप अच्छे से कर लें, ड्राई ना होने दें, अदरवाइज जहाँ पे भी लगेगा वो कलर जो है वो ब्लैकिश हो जाएगा। तो अगर इसके रिव्यू की बात करें तो ये लगाने के बाद जब आप अपना फेस क्लीन करते हैं तो आपका जो फेस है वो काफ़ी आपको क्लीन लगेगा, काफ़ी रिफ्रेशिंग लगेगा। तो अच्छा है, आप इसको अपने बालों में भी यूज़ कर सकते हो। और ये था मेरा एक honest review about these two powders from Good Vibes, और काफ़ी मुझे अच्छे लगे, अफोर्डेबल भी हैं, बहुत ज़्यादा महंगे नहीं हैं। और आप देख रहे हैं इसकी पैकेजिंग मुझे ज़्यादा बेटर लगी, क्योंकि ये एक बड़ा टब है जिसमें हाफ, ये जो बॉक्स है इसका हाफ क्वांटिटी में ये है, तो आराम से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जब ये बहुत छोटा है और इसमें फुल करके दिया हुआ है तो आपको जब इसे खोलना होगा तो थोड़ा सा आपको ध्यान से खोलना पड़ेगा, अदरवाइज पाउडर मैं दो बार खोला, दोनों बार मेरे से ये बाहर गिरा ही गिरा। तो ये है इसकी पैकेजिंग, ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा कोई हाई फाई पैकेजिंग नहीं है, बॉक्स प्लास्टिक का ही है। अच्छा है, कुल मिला के ओवरऑल अच्छा है। और अगर रैंकिंग की बात की जाए तो मुझे दोनों पाउडर बहुत अच्छे लगे, प्राइस भी ठीक है और यूज़ भी करने के बाद जो इफेक्ट आ रहा है ऐसा नहीं है कि कुछ भी नहीं है। फर्स्ट एप्लीकेशन पे मैंने ध्यान नहीं दिया था, लेकिन सेकेंड थर्ड एप्लीकेशन जब मैंने किया तो मुझे लगा कि नहीं, कुछ फ़र्क पड़ रहा है। और आपकी स्किन, आप ध्यान रखिए कि ये जब आप चारकोल यूज़ करेंगे तो उसके बाद आप अपने फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज ज़रूर कर लें, क्योंकि इसको लगाने के बाद आपका फेस जो है वो थोड़ा ड्राई ज़रूर हो जाएगा। इसको लगाने के बाद भी होगा, बट कंपैरिजन वाइज अगर मैं कहूँ तो ये लगाने के बाद आपकी स्किन इंस्टेंट बहुत ज़्यादा ड्राई, मतलब जब तक मैंने अपना फेस पोछा टॉवल से तब तक मुझे ऐसा लगा कि अब कुछ मुझे लगाना है। तो इसको लगाने के बाद आप टोनर ज़रूर लगा लीजिएगा। ये इसको लगाने के बाद, ये चारकोल वाला जो आप यूज़ करें, इसको लगाने के बाद आप स्ट्रिक्टली मैं आपको बोलूँगी कि टोनर ज़रूर लगा लीजिएगा, क्योंकि आपके पोर्स कहीं ना कहीं ओपन तो होंगे। इसमें एक स्क्रबिंग जैसा कण भी है, तो शायद उसी की वजह से ये आपके जो डर्ट है उसको अच्छे से क्लीन करता है। और मुझे ऐसा लगा कि मैं इसे रेगुलर यूज़ नहीं करूँगी। आप इसे वीक में एक ही दिन यूज़ करें तो ही आपकी स्किन के लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि ये थोड़ा सा आपकी स्किन के लिए हार्श होता है और लाइक स्क्रब आप डेली नहीं कर सकते। ये कुछ इसी तरीके का मुझे लगा पर्सनली, तो मैं इसे डेली तो नहीं यूज़ करना का सजेस्ट करूँगी। तो बस ये गाइज, ये था मेरा आज का honest review about these two powders. आप इन्हें अपने फेस पर भी यूज़ कर सकते हैं और आप इन्हें अपने बालों के लिए भी मास्क के जैसे यूज कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और उसके बगल में एक बेल आइकन है, उसको प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरे सारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए और मेरा वीडियो आपसे मिस ना हो। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।